मोगरे के प्लांट से अगर भर भर के फूल लेना है इस सीज़न तो जल्दी से जो भी काम आपने नहीं किया अभी तक इस वीडियो को देखने के बाद में जल्दी जल्दी कर लीजिएगा। शुरू से अंत तक वीडियो में बने रहिए। कुछ दो प्रकार के दो ज़रूरी काम और तीन ऐसे क्या चीज़ डालना है इसमें जिससे कि आपका पौधा बहुत हेल्दी रहे और जल्दी से फ्लावरिंग दे आपको। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। तो देख सकते हैं ये मेरा मोगरा का प्लांट है और बहुत लंबा है, आप इसकी लंबाई देख सकते हैं। प्लास्टिक के गमले में लगा है और मैंने ऑलरेडी इस पे मोगरे के प्लांट के दो सप्ताह पहले मैंने वीडियो डाल रखा फ्रेंड्स, आपके साथ में शेयर किया है, ज़रूर देखिएगा उस वीडियो को। अगर उसको देखने के बाद आपने नहीं किया तो इस वीडियो को देखने के बाद भी आप कर सकते हैं, उस वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा। और देखिए सबसे पहले तो जो ज़रूरी काम है मैंने ये लिया है इसमें कटर, और कटर को मैं सैनिटाइज कर रही हूँ एलोवेरा जेल से। एलोवेरा के जो टहनी है, पत्ती है, मेरे गमलों से ही मैंने तोड़ के पाँच मिनट पहले रख लिया था और इसको मैंने कटिंग किया क्योंकि मुझे ये इसको कटिंग करना है। सबसे पहला काम है कटिंग करना। और इसको क्योंकि हम जब इसको कटिंग करेंगे तो जितना कटिंग करेंगे हम उतनी ब्रांचेस आएगी, साइड साइड से ब्रांचेस आएंगी उतनी, और जितनी ब्रांचेस आएगी उतने में नई नई कलियां बनेंगी, फूल खिलेंगे। तो इस समय इसको हार्ड प्रूनिंग या सॉफ्ट प्रूनिंग आप अपने पौधे के हिसाब से कर सकते हैं। तो मेरी ये बहुत पतली पतली ब्रांचेस है, इसको मैंने कटिंग से ही ग्रो किया था। अभी फर्स्ट टाइम मैं इसको कटिंग कर रही हूँ, अभी तक इसको एक बार भी कटिंग नहीं किया था जैसे मैंने लगाया था, कहीं से लेकर के आई थी मैं कटिंग इसको। और ये मेरा बालकनी में था ये गमला, तो इसलिए रह गया था, तो मैं इसको आज करने वाली थी इसके साथ काम, तो मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर कर दूँ फिर मैं। और आजकल के मौसम पता है आपको कैसा हो रहा है, बारिश का मौसम हो रहा है, तो काफ़ी दिनों से ये काम डिले पड़ रहा था फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरह से मैं इसके जितने भी पतली पतली नीचे से टहनी है सब कट कर दे रही हूँ। जितनी ड्राई लीफ है वो सब भी कट करना है, जो डेड ब्रांचेस हैं, जो सूखी सूखी टहनियाँ हैं, उन सबको भी कट करके हटा देना है। तो इस तरह से कटिंग कर लिया है। और देखिए इसमें तुलसी जी का पौधा भी है, इसको भी उखाड़ के मैं कहीं और शिफ्ट करूंगी तो निकाल दे रही हूँ। आप फ्रेंड्स, आपको अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, आपका एक लाइक हमें बहुत मोटिवेट करता है। चैनल पे न्यू है, सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और इनको फेंकना नहीं है, इनका क्या करना है, इनको कटिंग से ऐसे ग्रो कर सकते हैं, इनका कटिंग लगा देंगे और दूसरी तरीका से कैसे ग्रो करेंगे आपको आगे वीडियो में बताऊँगी। तो देखिए एक काम तो हो चुका है, अब सेकंड काम गुड़ाई है। ठीक है, गुड़ाई करना बहुत ज़रूरी है। गुड़ाई करने से क्या होता है, एयरेशन होता है पौधे में। तो सबसे पहले जो इसके ऊपर जितने भी जो गंद है ना, ये सब हटाना है, पत्ते पुत्ते जो गिरे हैं इन सबको हटा दूंगी। और गुड़ाई करने से इसके जो रूट में हवा की सप्लाई, ऑक्सीजन की सप्लाई अच्छी तरह से होती है पौधे में। लेकिन इस समय गमला पूरा गीला है, आप देख सकते हैं, बिल्कुल भी नहीं सूख रहे हैं। और एक तो ठंड का मौसम है, ऊपर से बारिश, तो हल्की हल्की गुड़ाई करूँगी, ज़्यादा डीप गुड़ाई नहीं करना है। अगर आप ट्रांसप्लांट करते हैं पौधे को किसी और गमले में शिफ्ट कर सकते हैं तो वो भी कर सकते हैं, अगर आपको रूट बॉन्डिंग दिख रहा है तो इस समय आप कर सकते हैं।
और इनके लिए बेस्ट पॉट तो मिट्टी ही होता है फ्रेंड्स, लेकिन मैंने प्लास्टिक में लगा रखा है। सोच रही थी कि मैं मिट्टी में शिफ्ट करूँगी, मिट्टी गमले में, मिट्टी के गमले में, लेकिन ऐसे ही अभी नहीं करूँगी क्योंकि मौसम भी थोड़ा आजकल ऐसे ही हो रहा है, टाइम भी नहीं मिल रहा है। तो देखिए इसके बाद में कटिंग के बाद में ये भी बहुत ज़रूरी है, इसमें फंगस ना लगे, इसलिए मैं हल्दी को थोड़ा सा पानी में गीला करके ऊपर पर टिप्स में लगा रही हूँ जहाँ जहाँ से कटिंग किया था। कोई भी आप fungiside या एलोवेरा जेल को भी कटिंग करके लगा सकते हैं। और अब इस पौधे में ऐसे तीन ज़बरदस्त चीज़ क्या डालें कि जिससे हमारा पौधा में बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो सबसे नंबर वन ये है, इसको डालूँगी मैं, ये है नीम खली। नीम खली में ये इफ़को कंपनी का है और नीम खली डालने से क्या होगा कि एक तो पौधे की ग्रोथ भी अच्छी होगी, न्यूट्रिशन मिलेगा पौधे में और इसके इसमें फंगस नहीं लगेगा, क्योंकि इस समय फंगस का अटैक बहुत ज़बरदस्त होता है फ्रेंड्स। बारिश भी आ रही है, सर्दी का मौसम भी देखिए ख़त्म हो चुका है। और किसी भी कंपनी का, लोकल कंपनी कोई भी आप नीम खली कहीं का भी यूज़ कर सकते हैं। तो थोड़ी सी एक मुट्ठी के लगभग नीम खली लिक्विड फॉर्म में भी डाल सकते हैं, पानी के रूप में, क्योंकि अगर मिट्टी सूखी है तो तो मैं ऐसे ही ड्राई फॉर्म में डाल रही हूँ तो कि इसके जड़ में फंगस नहीं लगेगा। और सेकंड नंबर पे ये पत्तियों की खाद है, ये मैंने घर में खुद से बनाई है। ये ज़बरदस्त खाद है फ्रेंड्स, ऑर्गेनिक है। और मैं कैसे बनाया मैंने पूरा डिटेल में आप देख सकते हैं उसको, मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दूँगी। तो फ्रेंड्स इसको ज़रूर बनाइए, इससे पौधों को सारा पोषक तत्व मिल जाएगा, ठीक है। ऑर्गेनिक है, बिल्कुल ओरिजिनल है, घर में बनाएंगे बिल्कुल आपको प्योर मिलेगा, पौधों की ग्रोथ अच्छी होगी, पौधों में फ्लावरिंग अच्छी होगी इससे। और देखिए थर्ड नंबर में जो ये है, ये तो और भी ज़बरदस्त है फ्रेंड, इसके बारे में कहना बहुत कम है आपको। जो ये है, ये है सरसों की खली। इसको मैंने डेढ़ मुट्ठी सरसों की खली को मैंने देखिए पानी में भिगो के रख दिया था इस जग, उस जग में, और एक हफ्ता से ऊपर हो चुका है। इस तरह से बहुत अच्छी तरह वो उसमें फर्मेंटेशन हो चुका है। और दो चम्मच मैं डाल रही हूँ इस खाली जग में और इसमें पानी डाल दूँगी मैं। तो ये तो इसको डालना ये है कि ये पौधों में बहुत ज़बरदस्त काम करता है। अभी सर्दियों के मौसम में भी इसको डाल सकते हैं। तो जो ये अब हल्दी है ना, ये हल्दी मैं ऐसे वेस्ट नहीं जाने दूंगी, इसको भी थोड़ा सा पानी डाल के मैं इसी पौधे में डाल दूंगी। इससे ये जो एंटीबायोटिक एंटीफंगल भी है, तो ये जो ज़्यादा ये ख़राब नहीं करेगा क्योंकि ये ऑर्गेनिक है। और देखिए इसको मैं अभी डाल रही हूँ, मुझे तो इस समय इसको आप ड्राई फॉर्म में भी डाल सकते हैं सरसों का पाउडर, और लिक्विड फॉर्म में भी। तो मैं, मुझे अभी डालना नहीं था क्योंकि ऑलरेडी गीली है, लेकिन आपको दिखाने के लिए मैं डाल रही हूँ फ्रेंड्स। तो आपकी, आपका अगर गमला ज़्यादा गीला होगा तो आप मत डालिएगा, थोड़ा सा इसको बाद में कुछ दिन रुक के भी डाल सकते हैं, ठीक है, एक दो दिन के बाद रुक के भी डाल सकते हैं।
तो देखिए इस तरह से हो गया है, डाल दिया है। और इस सरसों की खली में बहुत न्यूट्रिशन होता है, ये आपके पौधों में फ्लावरिंग और फ्रूटिंग बहुत अच्छी तरह से करेगा, भर भर करके देगा। और इन पत्तियों को नहीं फेंकना है। इन पत्तियों को देखिए मैंने तो एक बताया था कटिंग लगाना है और दूसरा काम क्या करना है अभी बता रही हूँ मैं आपको। देखिए इसको दूसरा काम क्या करना है कि पानी में डाल देना है।
पानी में किसी भी जो पौधे होते हैं ना उसकी रूटिंग बहुत जल्दी होती है और इसकी रूटिंग भी बहुत जल्दी हो जाती है। तो जहाँ तक पौधा पानी में डूबा रहेगा वहाँ तक जो कटिंग जो पानी में डूबा रहेगा वहाँ तक की पत्तियाँ निकाल देनी है, नहीं तो फंगस पड़ जाएगा। इस तरह से पानी में डाल के कहीं भी रख सकते हैं। जब रूट निकल जाएगा तो उसको फिर मिट्टी में लगा सकते हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने पानी में भी ग्रो करना और इस तरह से जैसे पूरे पौधे के साथ मैं आपको डिटेल बता दिया फ्रेंड्स। तो जल्दी से आप लोग भी अपने पौधे के साथ में ये सारे काम कर लीजिए। जनवरी में कर लेना चाहिए था, थोड़ी देर हो गई है, कोई बात नहीं, अभी भी आप कर सकते हैं अपने पौधों के साथ में। और इस पौधे को एटलीस्ट धूप बहुत अच्छी मिलनी चाहिए, छः से आठ घंटे की धूप मिल जानी चाहिए इस पौधे को, जो कि आजकल नहीं मिल रही है। बारिश का मौसम हो रहा है, बारिश आ रही है आजकल और दोबारा से सर्दी फिर शुरू हो गई है, तो धूप नाम मात्र की आ रही है। तो देखिए फ्रेंड्स, इनमें से तीन गमलों के साथ में जो पौधे हैं, तीन मोगरा के पौधे, उनको मैंने ऑलरेडी उनका वीडियो बना रखा है, आपके साथ में शेयर किया था। और एक गमला मेरे गमलों के ही बीच में था, पौधों के बीच में, तो वो छूट गया था, उसको बाद में मैंने उसकी भी कटिंग कर दी थी। और एक आज आपके साथ में शेयर किया, तो पांच प्लांट्स मेरे ऑलरेडी बन चुके हैं। और आप लोग भी जल्दी से फटाफट अपने मोगरे के प्लांट्स की कटिंग्स लगाइए, उससे भी बहुत सारे पौधे बन जाएंगे। तो कैसा लगा वीडियो आपको ज़रूर बताइएगा comment करके, और आपने कितने सारे पौधे बना लिए हैं ये भी बताइएगा। तो पूरा वीडियो आपने देखा यहाँ तक, आपको उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।